Hello everyone, good morning to all. तो स्वागत है आप सभी का फिर से Newspaper सेशन में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का Newspaper और देखते हैं कि आज की हमारी न्यूज़ क्या रहेगी। तो शुरू करें तो उसके पहले सभी ध्यान दें कि भाई कोविड नाइन्टीन चल रहा है और केसेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, तो अपने आप को सुरक्षित करें। आप सुरक्षित हैं तो सब कुछ सुरक्षित है। तो अगर देखें पहली न्यूज़ हमारी जो है वही कोरोना से ही आ रही है। तो अच्छा, मुझे थोड़ा सा बोलने में इशू हो रहा है तो उसके लिए मीन्स माफ़ी चाहते हैं, है ना। तो India records 2.16 lakh new cases और one hundred sorry one thousand one hundred fifty three deaths, मतलब कि इंडिया ने नया रिकॉर्ड को टच किया है। किसको लेकर के कि जो नए केसेस आए 2,16,000 और जो डेथ्स हुई हैं कितनी, 1,153 डेथ्स हो गई हैं। और जो महाराष्ट्र है वो फर्स्ट नंबर पर है इकसठ हज़ार छः सौ पंचानवे केसेस के साथ। और उसके बाद हमारा स्टेट आता है मीन्स प्यारा यूपी, है ना। तो ये सारे प्रॉब्लम्स आ रही हैं। नेक्स्ट अगर देखें तो इसी को चलते दिल्ली ने क्या किया है कि जिम्स जो हैं, मॉल्स हैं और जो स्पा सेंटर्स हैं उनको शट कर दिया, बंद कर दिया है। और साथ ही में सॉरी साथ ही में ई पासेस बोला किसके लिए, for providers of essential services during weekend says Kejriwal. Kejriwal ने बोला क्या कि जो ई पासेस की ज़रूरत होगी जो एसेंशियल सर्विसेज जो प्रोवाइड करते हैं उनके लिए। और अगर नेक्स्ट और देखिए न्यूज़ तो क्या हुआ है कि मीन्स एक सुखद ही न्यूज़ कहें, नहीं तो पता नहीं क्या होने वाला था कि इनसे कितने लोगों की मीन्स ज़िंदगी बर्बाद होती, कि आठ पाकिस्तानी जो लोग थे मैन थे held with drugs in sea, कि वो गुजरात के रास्ते से आ रहे थे तो उनको उधर गए, पकड़े गए, है ना। तो हुआ क्या था कि कोस्ट गार्ड और एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ने इनको एटीएस ने पकड़ा है। और जो ड्रग्स इनके पास थे वो कितने की थी, 150 करोड़ रुपीज़, जस्ट 150 करोड़ रुपीज़, मतलब, मतलब कि 150 करोड़ रुपए की, कि एक सौ पचास हज-, हाँ, एक सौ पचास करोड़ रुपए की उनके पास क्या थी, हेरोइन थी इनके पास थी। नेक्स्ट अगर देखें तो न्यूज़ जो है वो इसरो केस को लेकर के आ रही है कि मीन्स जिस, जिसने हमको कितना पीछे कर दिया। अगर शायद ये केस नहीं हुआ होता तो हम इस साइंस में, स्पेस में बहुत आगे होते अब तक। इसरो केस की बात करें तो Supreme Court ask CBI to look look into, look into का मतलब क्या होता है कि इन्वेस्टिगेट करना। इन्वेस्टिगेट करना किसको, पैनल रिपोर्ट को, कि पैनल रिपोर्ट जो है उसको इन्वेस्टिगेट करे। और police officers framed space scientist, और पुलिस ऑफिसर्स ने क्या किया, फ्रेम किया किसको, स्पेस साइंटिस्ट को, है ना, कि उसी को, स्पेस साइंटिस्ट कौन थे, नाम्बी, नाम्बी नारायण थे, है ना। इन्हीं को फ्रेम करके फंसा दिया गया ताकि आगे कोई प्रॉब्लम ही ना हो, कि जब ये फंस जाएंगे तो चीज़ें और ख़राब हो जाएंगी।
तो ये होगा। नेक्स्ट अगर देखें कि मीन्स बात कर रहे हैं किसके लिए कि जो मुंबई कंपनी टू मैन्युफैक्चर कोवैक्सीन वो क्या करेगा, कोवैक्सीन करेगा, तो उसी से जुड़ी हुई है। और नेक्स्ट अगर न्यूज़ देख हम देखें तो इसमें जैसे आ रहा है सेंटर टू पुश जजेस अपॉइंटमेंट्स की, जैसे जजेस की हाई कोर्ट में बहुत ज़्यादा कमी है, पिछले एक एक से डेढ़ साल में चल रही जो कमी, तो सेंटर ने क्या किया है कि पुश किया है किसको, अपॉइंटमेंट्स को लेकर के एक एक के वेणुगोपाल जो है उन्होंने बोला है। और Supreme Court collegium recommendations have been pending for six month की जो सुप्रीम कोर्ट के जो कोलेजियम है, जो ग्रुप है, जो क्या करता है कि जजेस को रिकमेंड करता है कि कौन कहाँ होगा, ये जो है है ना, इसको लेकर के काफ़ी चीज़ें रही हैं चर्चा में। तो उनकी जो सिफारिशें हैं उनको पुशअप करे, पुश करेगा। और ये जो उमर खालिद हैं इनको मीन्स एक केस में तो मिला है। उमर खालिद ये कौन है भाई, दंगे बहुत भड़काते हैं भाई साहब, है ना। उमर खालिद ये कश्मीर के रहने वाले हैं और इनके ये अब इनको you U A P A में भी फिर अंदर हो गए, मतलब कई सारे केसेस लिखे तो, तो एक में इनको मिला है, एक में क्या मिला है कि एक में इनको बेल मिल गई है, लेकिन बाकी केस में सुनवाई में इनको बेल नहीं मिली है। और सुप्रीम कोर्ट ने, सॉरी हाई कोर्ट ने अलाउ किया है प्रेयर्स कहाँ पर, निजामुद्दीन सेंटर पर, वहाँ पर प्रेयर्स की जा सकती हैं। और बंगाल में पाँचवें चरण के जो इलेक्शंस हैं वो गेयर अप पर है, मतलब कि तेज़ी से वहाँ पर चीज़ें बढ़ रही हैं। और अगर कॉलम्स में देखना है न्यूज़ तो थोड़ा सा मैं फास्ट पढ़ रहा हूँ आज, तो मीन्स अगर क्रिकेट की बात करें तो भाई कल किसने मीन्स राजस्थान रॉयल्स ने जीता। और न्यूज़ अगर देखें तो इंडिया ने रिस्टोर क्या किया है कि इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा फैसिलिटी एक सौ छप्पन देशों के लिए। तो हम आगे चलते हैं अपने editorial की तरफ और देखेंगे कि वहाँ क्या, तो आज का काफ़ी बड़ा इंटरेस्टिंग है, इंटरेस्टिंग और बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको मज़ा आने वाला है कि किसको लेकर के ये लिखा गया। एक स्पाई है, इसके ऊपर मूवी भी आ रही है, आर माधवन की मूवी है, है ना, आर माधवन की मूवी है, मीन्स वो एक्टिंग कर रहे हैं, इसका रोल प्ले कर रहे हैं कि अभी जो हमने देखा कि नाम्बी नारायण, तो नाम्बी नारायण का वो रोल इसमें प्ले कर रहे हैं। ये जो पूरा केस था मैं आपको पूरी कहानी बताता हूँ, इसके पीछे बैकग्राउंड क्या था। और अगर शायद मीन्स ये प्रॉब्लम नहीं आई होती तो शायद इंडिया के जो स्पेस फ्यूचर है, स्पेस डेवलपमेंट है, हम बहुत आगे होते। जो हमने चंद्रयान लॉन्च किया इतनी देर बाद, मतलब लगभग चौदह से पंद्रह साल ये पहले लॉन्च हो जाता कि मीन्स इसकी कहानी है, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है और कैसे इंडिया को पीछे किया गया और इसमें कौन-कौन शामिल था, इन सब चीज़ों को लेकर के सिर्फ एक इसको फंसा करके जो इसरो के जो मीन्स एक तरह से जो एक प्रोजेक्ट होता है उसके चला रहे थे उनको फंसा करके। तो हेडिंग क्या है? हेडिंग ये है कि प्रोबिंग the means sleuth, sleuth है ना, प्रोबिंग का मतलब क्या होता है? जांच करना। स्लेउथ का मतलब एक तरह से क्या होता है कि आप आ, बोल सकते हो स्लेउथ को क्या स्पाई बोल सकते हो, स्पाई है ना, स्पाई जो जासूसी करते हैं उनकी बात करते हैं। तो प्रोबिंग द स्लेउथ की स्पाई कौन था क्या नहीं था इसकी जांच करना। तो बोला क्या गया कि सीबीआई प्रोब इनटू सीबीआई क्या, सीबीआई की जो प्रोब है किसमें, जांच है किसमें, इसरो है ना। इसरो क्या है मीन्स इस ये जो स्पेस जो आपके क्या बोल सकते हैं ना कि हमारी जो स्पेस एजेंसी है, है ना, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो हमारी है वो जो है इस उसमें एक स्पाई केस हुआ था, case masterminds in such sorry is a much needed step forward. Step forward का मतलब कि मच नीडेड का मतलब बहुत ही जिसकी आवश्यकता थी, स्टेप फॉरवर्ड जो स्टेप कदम लिया गया है। कह रहे हैं कि जो इसरो का इस स्पाई केस है उसके पीछे जो मास्टरमाइंड्स लगे थे जिन्होंने इस्तेमाल किया ना, उसमें जो सीबीआई की जो रिपोर्ट आई है, जांच आई है, तो उसको लेकर के क्या है ना कि जो जांच हो रही है वो काफ़ी चीज़ें अच्छी हैं उसको लेकर के, हाँ ये होना ही चाहिए था, बहुत पहले हो जाना चाहिए था। अब कहानी क्या है ज़रा सुन लो, फिर हम इसको इंग्लिश पढ़ना स्टार्ट करेंगे। हुआ ये था कि बात करते हैं 1994 की, ठीक, 1994 में है ना। पहले थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, हम 1994 पर आएंगे तो हम इसको डिस्कस करेंगे क्या है कहानी, है ना। सुनिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग कहानी है। The Supreme Court's order tasking the CBI, कि सुप्रीम कोर्ट के जो ऑर्डर हैं कि टास्क करना, काम, टास्क का काम देना किसको, सीबीआई को, to look into, look into का मतलब इन्वेस्टिगेट करना, the justice D K Jain committee on the action to be taken against those who implicated space scientist Nambi Narayan, है ना, ए, ए, बहुत बड़ा नाम है। इन द इसरो एस्पिनोज, एस्पिनोज का मतलब होता है कि जो ये जासूसी करते हैं उसको, केस 1994 is a क्या कर रहे हैं कि logical and much needed step forward in the ensuring, ensuring का मतलब को इंश्योर होता है, ई एक ई से स्टार्ट होता है, एक आई से होता है। तो एक होता है इंश्योरिंग का मतलब सुरक्षित करना, और इंश्योर ये जो है ना इसका मतलब बीमा कराना होता है, आई वाला। तो ensuring accountability for the suspected frame up, कि जो सस्पेक्टेड का मतलब जिनके उस पर शंसा, सॉरी जिनके ऊपर संशय जताया जा रहा था उनके ऊपर जिन्होंने फ्रेम किया इन सब चीज़ों को लेकर। कह रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, देखो यहाँ से लगाकर पूरा का पूरा एक सेंटेंस यहाँ तक है ना, तो इसी वजह से क्या है कि जो जैसे फ्रेज, क्लॉज, सेंटेंसेस ये आपको पता होना चाहिए। ये जब आपको पता होगी तो आप बेहतर तरीके से इनको समझ सकते हो। तो इसलिए मैं बोलता हूँ बेसिक्स आपका जितना स्ट्रांग रहेगा चीज़ें आपकी उतनी ही बेहतर बनेंगी।
तो अगर आप इंग्लिश में सच में कमांड अपनी चाहते हैं कि धीरे धीरे होगा, तो कह रहे कि जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है उसने जो टास्क दिया है किसको, सीबीआई को कोई इन्वेस्टिगेट करे, जो जस्टिस डी के जैन की कमेटी की रिपोर्ट है उसके ऊपर जो जस्टिस डी के जैन कमेटी है जो एक्शन लिया गया था किसके अगेंस्ट, those implicated. Implicate का मतलब होता है कि दिखाया कि इसमें कुछ हो रहा है, मतलब इन्वेस्टिगेट करके दिखाया, फंसाया किसको, स्पेस साइंटिस्ट नाम्बी नारायण को, है ना, in the ISRO espionage case 1994 में इज़ अ लॉजिकल, है ना, एक क्या है लॉजिकल मतलब तार्किक रूप में मच नीडेड स्टेप है, बहुत ही जिसकी आवश्यकता थी, है ना। और इंश्योरिंग सुनिश्चित करना अकाउंटेबिलिटी, इस अकाउंटेबिलिटी का मतलब उत्तरदायित्व, है ना, किसका उत्तरदायित्व सुनिश्चित करना, for the suspected frame up, कि जिन्होंने फ्रेम किया, सस्पेक्टेड जिसके प्रशंसा है कि फ्रेम किया ना कि जिन्होंने फंसाया इनको। अब जरा ये 1994 का केस क्या है देखो जरा, जब नाइन्टीज लगभग सेवेंटी नाइन उसके बैकग्राउंड में चलते हैं, नाइनटीन सेवन नाइनटीन सेवेंटी की बात करें तो उस टाइम पर जो नाम्बी नारायण है बहुत मतलब अपने एकदम क्या कर सकते बोल सकते हैं कि इन्होंने ज्वाइन वगैरह किया और मतलब इंडिया में चीज़ें बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी, हम डेवलपमेंट की तरफ बहुत तेज़ी से थे। और जब 1994 तक आते आते मतलब कि क्या कर सकते थे, इंडिया एकदम स्पीड में था चीज़ों को लेकर, स्पेशली इस स्पेस रिसर्च को लेकर के, है ना, बड़े अच्छे अच्छे रॉकेट्स बनाए जा रहे थे, सब चीज़ें हो रही थी। और वहीं पर एक क्या चल रहा था, एक प्रोजेक्ट चल रहा था 1994 में, क्रिप्टोजेनिक जिसको बोला जाता है, सॉरी not crypto, cryo cryogenic, है ना, क्रायोजेनिक, ये क्या बोलेंगे, क्रायोजेनिक, है ना, प्रोजेक्ट चल रहा था। अब क्रायोजेनिक प्रोजेक्ट होता क्या है, क्रायोजेनिक प्रोजेक्ट होता है एक तरह के, ये क्या करते हैं, इंजन बनाते थे, है ना, और ये मतलब रॉकेट का ही था, रॉकेट का एक पार्ट होता था, बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है। तो ये क्रायोजेनिक प्रोजेक्ट चलाया जा रहा था किसके द्वारा, ये थे नाम्बी नारायण, इसके हेड थे, यही चला रहे थे। और ये जो क्रायोजेनिक प्रोजेक्ट होते हैं ये हेल्पफुल होते हैं किसमें, लॉन्च में, मतलब जो रॉकेट लॉन्च हो, होता है उसमें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। और जो इन्होंने इंजन वगैरह बनाए थे, है ना, कि ये जो आ, किसके ऊपर काम कर रहे थे कि liquid means fuel rocket technology, liquid fuel rocket technology, इसके ऊपर एक काम चल रहा था। तो उसी टाइम पर क्या हो रहा था कि 1994 में जिस चीज़ पर हम काम कर रहे थे तो उसके लिए हमको चाहिए था फ्यूल, एक तरह से चाहिए था, एक तरह से हमको चीज़ें चाहिए थी। तो हम किससे काम कर रहे थे, रशिया से। रशिया से हमने एक समझौता किया और रशिया से समझौता करने, रशिया भी पढ़ पढ़ते, बट इसका सही प्रोनाउंसिएशन जो है, प्रोनाउंसिएशन वो क्या है, रशिया है। तो रशिया से जो हम डील हमारी हुई तो हमने क्या किया कि भाई उनसे एक साइन प्रोजेक्ट साइन किया और वो फ्यूल हम उनसे ख़रीदने की बात की। ये बात क्या हुई कि बात करें अगर यूएस उस समय बुश थे वहाँ के मीन्स प्रेसिडेंट थे, और फ्रांस वगैरह जो बड़े बड़े डेवलप्ड कंट्रीज़ थे, वो ये नहीं चाहते थे कि रशिया क्या करे, ये जो फ्यूल है इंडिया को बेचे, क्योंकि अगर ये इंडिया को फ्यूल बेचेगा तो इंडिया रॉकेट जो आज लॉन्च कर रहा है ये 1999 तक प्रोजेक्ट रखा गया था कि 1999 तक ये काम हो जाएगा, लेकिन ये और भी पहले पूरा होने वाला था। तो उस समय हमको फ्यूल की ज़रूरत थी रशिया से। तो रशिया ने क्या किया कि मीन्स रशिया को डराया धमकाया गया, प्रेशर बनाया गया। तो वहाँ के जो उस समय के प्रेसिडेंट थे उन्होंने क्या किया कि वो फ्यूल देने से बंद कर दिया। तो भाई वो प्रोजेक्ट वहीं पर 1994 में रुक गया। तो उसके मीन्स उसके बाद फिर आगे जो नाम्बी नारायण थे और उस समय सतीश धवन थे, उस समय मीन्स जो थे, है ना, तो ये ये सब सारी चीज़ें चल रही थी। तो आ, और अगर अगर चलें, है ना, तो फिर इंडिया ने क्या किया कि किसी और तरीके से वो उसमें जो रशिया के जो साइंटिस्ट थे उनको शामिल किया प्रोजेक्ट में, बोला कि आप दोनों लोग मिलकर के क्या करेंगे, हम करेंगे। तब जब ये जो देखो ये किस सबूत नहीं मिले हैं, मीन्स कोई एविडेंस नहीं मिला है कि इसमें जो यूएस शामिल था या फ्रांस शामिल था, एकदम क्लियर इस सबूत नहीं मिले, लेकिन इतना कंफर्म है कि इस केस में क्या हुआ था। तो और थोड़ा सा बता रहा हूँ क्या हुआ। तो इसमें ये हुआ कि मतलब तो हाँ, ये किया गया कि जो सॉरी मीन्स डिस्टर्बेंस के लिए माफ़ी चाहता हूँ, थोड़ा सा टाइम लग रहा है, ओके, है ना। तो हुआ क्या कि इसमें ये प्रॉब्लम आ गई कि जब रश यूएस को पता चला कि भाई चीज़ें रोकी नहीं जा सकती हैं, फ्रांस जैसे देश शामिल थे इसमें, तो उन्होंने लगा कि हमने ये प्रेशर बनाया रशिया पे, तभी भी नहीं रुक रहा है ये, है ना। तो उन्होंने क्या सोचा कि कि क्यों ना जो उनके जो मेन एजेंट हैं जो इसको प्रोजेक्ट को चला रहे हैं उन्हीं को फंसाया जाए। तो उन्होंने क्या किया कि जो भी किया हो, तो केरला के जो ये रहने वाले थे, तो केरला में जो ये बात करें तो उसी टाइम पर नाम्बी नारायण को क्या किया गया, फंसाया गया। नाम्बी नारायण को कैसे किया, नाम्बी नारायण के पहले एक मरियम, है ना, मीन्स रोशनी थी, सॉरी मरियम करके नाम था उनका, है ना। ये कहाँ की थी, मलेशिया वगैरह की शायद थी, जहाँ तक मुझे याद है कि मीन्स तो ये हाँ मलेशिया वगैरह की थी। तो इनको क्या किया गया कि अरेस्ट किया गया, है ना। जो मरियम रशीदा थी, रशीदा करके थी, इनको अरेस्ट किया गया। और इनके ऊपर केस क्या लगाया गया, इनके ऊपर केस लगाया गया कि आप इनके पास कुछ मैप वगैरह मिले जिसमें ये क्या नाम है, इसरो के कुछ प्रोजेक्ट्स वगैरह के पिक्चर्स वगैरह थी, सब सारी चीज़ें थी। तो इन सब सारी उसमें शामिल थी और प्रोजेक्ट के सब नेम वगैरह थे, तो इनके ऊपर केस लगाया गया कि तुम ये सारी जानकारी किसको, पाकिस्तान को बेचना चाह रही हो। तो इस उनको अरेस्ट किया गया। फिर उसके कुछ समय बाद फिर किसको अरेस्ट किया गया, एक महीने बाद ही हमको लगता है कि नम्बी नाम्बी नारायण को अरेस्ट किया गया। तो जब नाम्बी नारायण को अरेस्ट किया गया, वो इस समय प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे। तो जिस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे, तो जब इनको अरेस्ट किया गया, इनके ऊपर चार्जेस लगे और इनको पंद्रह, मतलब बोला जाता है कि पंद्रह, सॉरी, पचास से साठ दिन के लिए इनको जेल में रहना पड़ा। अब जब इसकी तुरंत, क्योंकि जब ये जैसे ही पाकिस्तान का नाम आया तो इसमें सीबीआई जांच लग गई, क्योंकि ये फिर नेशनल सिक्योरिटी का खतरा हो गया। तो हुआ ये कि जब इसमें सीबीआई लगी तो कुछ समय बाद लग गया, इसमें पता चल गया कि ये एक केवल फ्रेम किया गया है, मतलब ये कोई ऐसा है नहीं, सच में केस ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ये सिर्फ फ्रेम किया गया है इनको, है ना, फंसाया गया है। तो जब ये लगा फंसाया गया है तो यही चाहते थे बाहरी लोग, ये चाहते थे कि नाम्बी नारायण को किसी तरह से फंसाया जाए, इनको अपने प्रोजेक्ट पे काम ना करने दिया जाए। अब सोचो उस समय ये एकदम फुल फ्लेज्ड तरीके से काम करने थे, ये एकदम उफान में थे, काम कर रहे थे इंडिया के लिए। इसरो प्रोजेक्ट जो प्रोजेक्ट वगैरह चल रहे थे उनमें ये काम कर रहे थे, इनको अरेस्ट किया गया। सबसे बड़ी बात बोला ये जाता है कि जो साइंटिस्ट का होता है कि साइंटिस्ट का एक सेकंड का सोलहवां हिस्सा भी बहुत उसके लिए महत्वपूर्ण होता है कि तभी वो सक्सेसफुल हो सकता है लाइफ में। तो वो आप उनके कितने साल, एक से दो साल उनको सफ़र करना पड़ा, मतलब कि वहाँ के जो पुलिस थी, अब ये किया किसने, पुलिस इसमें शामिल थे, पुलिस ऑफिसर इसमें शामिल थे। पुलिस ऑफिसर्स ने इनके ऊपर झूठा आरोप लगाया, इनको अरेस्ट किया और अब पुलिस ऑफिसर्स के ऊपर कार्रवाई होना चाहिए। अब इसमें क्या बोलें कि अब केरला जो गवर्नमेंट है वो क्या कर रही है कि पुलिस ऑफिसर्स का बचाव कर रही है ना। अब मेरे को समझ में नहीं आता कि आप लोग डिसाइड करो कि मतलब ऐसे लोगों का क्या करना चाहिए कि मतलब इंडिया जहाँ पर डेवलप कर रहा है, इतनी सारी चीज़ें कर रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट फैसला दे रहा है, वहीं पर रजिस्ट कौन कर रहा है कि केरला जैसे मतलब स्टेट है ना, केरला जैसे स्टेट क्या कर रहे हैं, रजिस्ट कर रहे हैं, उनको बचा रहे हैं किसको, ये जो पुलिस ऑफिसर से उनको बचा रहे हैं कि उनके ऊपर एक्शन ना लिया जाए, है ना। आप सोचो आपका किस हद तक, मतलब केरला अपने आप में डेवलप्ड है, बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है, है ना, लेकिन अभी भी वहाँ पर मतलब कि जब आती है बात ना कि जब इंडिया की बात आती है तो ये जो पढ़े लिखे लोग होते हैं अपने आप को इंटेलेक्चुअल्स, सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स अपने आप को जो बुद्धिजीवी वर्ग बोलते हैं, जब पैसे की बात आती है तो ये देश इनके लिए कोई मैटर नहीं करता, इनको अपनी लाइफ मैटर करती है ना, ये सारी चीज़ें इनके लिए आती हैं। तो केरला में जो रहते हैं ना वो सारे के सारे लगभग आपको सारे मीन्स क्या मिलेंगे, वामपंथी मिलेंगे, है ना, जिनको लेफ्ट विंग बोलते हैं। और लेफ्ट विंग कभी भी क्या करता है कि इस प्रेजेंट जो गवर्नमेंट है ना तो इसको सपोर्ट करता है, है ना। वो जब नेशनल की बात आती है तो वो अपने हित के पहले कभी भी नेशनल मीन्स जो राष्ट्रहित है उसको कभी नहीं रखते हैं। इंटेलेक्चुअल्स जो होते हैं सो कॉल्ड जो मीन्स ये जो जे के प्रोफेसर्स हैं, चाहे वो उनकी बात ले लो चाहे तो मीन्स इनको ले लो, तो ये हमेशा क्या करते हैं कि इनको अपने हिसाब से चलना होता है। ये अपने आप को बुद्धिजीवी वर्ग समझते हैं और इनको लगता है कि इनसे ज़्यादा कोई अच्छा नहीं है, है ना। अब ये जो इस तरह के जो स्टेट हैं कि जब क्या कर रहे हैं कि इस पुलिस ऑफिसर्स को क्या कर रहे हैं, रोक रहे हैं कि उनके ऊपर कार्रवाई करने से बच रहे हैं। तो हुआ ये कि भाई सीधा सीधा नामी नारायण को अरेस्ट किया गया, उनको जेल में डाला गया, पूरा का पूरा प्रोजेक्ट जो चौदह साल पीछे चला गया, यानी चौदह साल प्रोजेक्ट पीछे चला गया। तो सोचो कि जो चौदह साल थे, जो चीज़ें हमारे पास चौदह साल जो, और हाँ ये जो मीन्स चंद्रयान फर्स्ट हमने जो लॉन्च किया था, इसमें जो मीन्स बहुत बड़ा हाथ है, जो जो लॉन्च व्हीकल होता था उसमें नाम्बी नारायण का बहुत बड़ा योगदान है, है ना। और जो मीन्स ये बहुत बड़े रिस्पेक्टेड पर्सन थे, नॉट थे हैं अभी भी, है ना, रिस्पेक्टेड पर्सन है, लेकिन इनको सिर्फ और सिर्फ बाहरी चालों की वजह से जो ये मीन्स केरला के जो पुलिस ऑफिसर्स हैं इनको शामिल हो गए और इन्होंने क्या किया कि चीज़ें ख़राब कर दी, मतलब कि सब कुछ मतलब ख़राब कर दिया, सब पर पानी फेर दिया, उनको अरेस्ट करके उनका समय बर्बाद कर दिया। और इसी के चलते उन्होंने बोला था कि मतलब कि रेपुटेशन वगैरह थी तो वो तो सब गई ही सही। अब हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने उनको फ्री किया है और मीन्स उनकी फाइनल रिपोर्ट आना बाकी है, और उनको क्या किया है, कॉम्पेंसेशन दिया। कॉम्पेंसेशन कितना, पचास लाख का दिया कि भाई सिंपल सा है, पचास लाख का मिलना चाहिए इनको, और मिलना चाहिए था, है ना। और सबसे बड़ी बात वो कि वो लोग अभी अरेस्ट नहीं हुए हैं जिन्होंने इनको फ्रेम किया था, है ना, कि इनके ऊपर झूठे चार्जेस लगाए, मतलब केस बनाया गया किसका, स्पाई का, है ना, कि स्पाई का केस बनाया गया कि इन्होंने इंडिया के ख़िलाफ़ स्पाई की है, मतलब पाकिस्तान को चीज़ें बेची हैं ना, और ऐसा कुछ था ही नहीं। उनका मेन पर्पस था जो बड़े-बड़े ये जो मीन्स यूएस और फ्रांस वगैरह हैं, है ना, इन्होंने साजिश रची थी कि इनको किसी तरह से रोका जाए और जो इंडिया के प्रोजेक्ट्स हैं उनको रोक दिया जाए, ये सारी चीज़ें, है ना। तो ये मतलब ये कहानी थी कि इंडिया को पीछे रखने की। तो चलिए थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, है ना, बाकी वैसे ही मीन्स काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी, तो मैं थोड़ा पढ़ आज मीन्स थोड़ा मुझे दिक्कत भी हो रहा है पढ़ने में, है ना, तो इसको आपको खुद से पढ़ना पड़ेगा। तो फ़िलहाल हाँ सॉरी, मैं जो मलेशिया बोल दिया था, मलेशिया नहीं मालदीवियन था, है ना, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ कि मालदीवियन वुमेन, वुमेन थी, है ना, मलेशिया नहीं था। आ, आगे कह रहे हैं कि रिप्रेजेंटिंग, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं उसके बाद इसको छोड़ दे। Representing a dark brief chapter in the annals means annals of police investigation in the country, मतलब पुलिस सबसे बड़ी इसमें महत्वपूर्ण रही, उसी ने इनको फंसाया। The case was based on unfounded suspicion, unfounded का मतलब कि मतलब उसका कोई बेस ही नहीं था, है ना। वो क्लेम किया गया they made their statement to the police, मतलब कि जो ये जो मालदीवियन वुमेन थी इसने जो पुलिस को स्टेटमेंट बनाया, इसके ऊपर इसको अरेस्ट किया गया, इसके ऊपर केस लगाया गया और साथ में फिर क्या किया गया, अरेस्ट किया गया। The Kerala police arrested mister Narayan, है ना, नामी नारायण को क्या किया केरला पुलिस ने अरेस्ट किया। Suspicion that he was among the sharing official of secret, है ना, सीक्रेट में जो थे relating to space technology mission of to foreign agents. करे फॉरेन एजेंट्स को इन्होंने क्या किया है कि अपना जो मिशन वगैरह था सब वो शेयर कर दिया, कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया, है ना।
After the investigation was framed to CBI in matter of, ठीक है, वीक्स, तो आफ्टर इन्वेस्टिगेशन हुआ, आ, क्या हुआ कि ट्रांसफ़र कर दी गई सीबीआई को in the matter of weeks, मतलब सप्ताहों में ही इसको कर दिया गया। और central probe agency recommended that the case be closed, है ना, केस को क्लोज कर दिया जाएगा, है ना, and highlighting grave lapses in the probe. और जो कह रहे हैं कि ये जो जांच वगैरह थी उसमें यही बताया गया कि जो मतलब आ, बहुत ज़्यादा मीन्स कमियां थी चीज़ों को लेकर के, है ना, in the probe and complete lack of evidence, किसी भी तरह मतलब इनके पूरे घर की छानबीन हुई, कुछ नहीं मिला, है ना, एक सिंपल सा घर था। When the Supreme Court awarded compensation of fifty lakh to scientist in two thousand eighteen, दो हज़ार अठारह में इनको भाई कि क्या किया गया कि दो मीन्स पचास लाख का कॉम्पेंसेशन दिया गया और टेकिंग अकाउंट मतलब कि ध्यान दे the damage to his honour, है ना, और dignity, dignity following the arrest on grave charges, मतलब इनके ऊपर गंभीर चार्जेस के ऊपर क्या किया गया था मीन्स और इंटरोगेशन द फॉरवर्ड, मतलब जांच हुई पूरी, इन सब के ऊपर चार्जेस लगा, गंभीर आरोप लगे थे, मतलब देशद्रोह का एक तरह से केस लगा था। It was widely expected the police officer who framed him ought to be proceeded against to, है ना, कि उनके खिलाफ भी करना चाहिए, मतलब जो पुलिस थे उनके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। The court formed a committee headed by justice Jain, है ना, हेड किसके द्वारा, जस्टिस जैन के द्वारा हेड की जाएगी, जो रिटायर्ड जस्टिस है, रिटायर्ड अपेक्स कोर्ट के, है ना। For the purpose the panel's report was submitted recently और centre support the demand of follow up action, मतलब कि सच में फॉलो अप एक्शन की बात की, मतलब एक्शन लिया जाए जो वो पुलिस वाले हैं। Significantly the court has mandated the reports contents to be kept confidential, उसको भाई कॉन्फिडेंशियल का मतलब क्या छुपा करके रखा जाए, वाइल बीइंग फॉरवर्डेड तो सीबीआई, सीबीआई को क्या कर दिया जाए, सौंपा जाए decision on how to proceed further, कि कैसे कैसे आगे की जाए। The secrecy may seem odd, है ना, but avoiding the contestation of the findings and which are to be treated the outcome of the preliminary, preliminary inquiry we will indeed helpful in agency proceeding on the merits. कहने का मतलब है पूरा कि जो चीज़ जांच हुई तो मीन्स कम्युनिटी की जांच से हेल्प करेगी इन चीज़ों को करने में, है ना, कि जांच वगैरह करने में। When it awarded compensation the court was quite convinced that initial probe was malicious. Malicious का मतलब ख़राब थी, दोषपूर्ण थी, जो स्टार्टिंग जो पुलिस वालों ने रिपोर्ट बनाई थी एकदम गंदी थी, है ना। The criminal law was set to in a motion with without any basis, है ना। It was initiated on some kind of fancy और नोशन, मतलब कि सब एक विचारधारा, सिर्फ एक मतलब अनुमान करके किया गया था कि हाँ ऐसा ऐसा हो सकता है। और it had, ठीक है, और आगे क्या गया, it had observed, है ना, it is rare in India that those falsely implicated, ठीक है, और maliciously arrested on grave charges get justice, उनको भी भाई तो जस्टिस मिलना चाहिए, है ना। The police are given to using questionable methods, मतलब कि कई सारे उन्होंने मेथड का इस्तेमाल किया और क्या, and treat the gravity of charges something necessitates stronger और more persuasive means of investigation. Mister Narayan has succeeded in the battle and restoring his honour is a matter of relief, मतलब कि उन्होंने अपने बैटल में जीत लिया, ये काफ़ी अच्छी बात है। But it should be noted that Kerala, है ना, आप देखो बस यहीं पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि यहीं से चीज़ें स्टार्ट हो जाती है ना। हाँ, noted that the Kerala government has been resisting call for disciplinary action against the, ठीक है, एरिंग पुलिस ऑफिसर्स। बस यही, मतलब अब क्या बोलूँ मैं, आप इसका मीनिंग निकाल लो। कह रहा है कि Kerala government has resisting, Kerala government resist कर रही, प्रतिरोध कर रही किसका, कॉल फॉर, है ना, कि जो डिमांड हो रही किसके, disciplinary action against the erring officers, मतलब कि जो पुलिस ऑफिसर्स थे उनके खिलाफ जो एक्शन की डिमांड हो रही उसको रजिस्ट कर रही है, उसको वो रोक रही है, है ना। तो क्यों रोक रही है, है ना, ये क्यों ऐसा किया जा रहा है कि भाई मतलब कि जो पुलिस ऑफिसर्स ने किया है तो उनके सपोर्ट में क्यों ये केरला गवर्नमेंट आ रही है ना। और it oppose the CBI closure report, और इसने क्या किया कि, कि सीबीआई की क्लोजर रिपोर्ट को भी अपोज किया एंड ठीक है, try to review the investigation by its own police, और ये अपने खुद की पुलिस से इन्होंने जाँच करवाई सीबीआई की रिपोर्ट को, है ना। But thankfully the effort was shot down by the Supreme Court, और सुप्रीम कोर्ट ने खुद से ही सब किया है ना। तो it would be in the fitness of things, there is no further impediment है ना to the CBI proceedings with its investigation against the officers concerned, and that the pro means process of narrative just narrative sorry restorative restored restorative justice leads to logical conclusion, है ना। कि ये सारी चीज़ें मतलब कि क्या बोले, मतलब <laughs> आ, इंडिया के जो स्पेस एजेंसी इसरो है उसमें सारी इतनी चीज़ें अच्छे से चल रही थी, और उसके बाद क्या होता है कि फंसाया जाता है नामी नारायण को, और फिर प्रोजेक्ट ढीले पड़ जाते हैं और हम चौदह से पंद्रह साल पीछे चले जाते हैं, है ना। तो ये है इंडिया की पुलिस जो क्या करती है, पैसे के लिए कुछ भी करती है, है ना। मतलब कि किसी भी तरह से फ्रेम करके किसी को भी कर, कर लेती है। और एक राज्य है जो केरला क्या करता है कि मतलब उसके अगेंस्ट एक्शन लेने में, है ना, उनका सपोर्ट करता है, मतलब कि एक्शन ना ले, है ना, इस बात को सपोर्ट करता है। मतलब अब क्या बोलें इसके लिए, है ना, आप मीन्स खुद सोचें कि कैसे चीज़ें होनी चाहिए, है ना। तो आज थोड़ा सा इशू भी था, बोलने में दिक्कत हो रहा था, हेल्थ इशू, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, है ना, कि वॉइस को लेकर के। और means thank you for watching the video. Yes, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।